अभिया स्कूल क्लासिज में आपका स्वागत है वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सबस्पेस का बेसिस और डैमेंशन के कुछ निमेरिकल्स जो की पी यू के प्रिविस एर कोईशन पेपर्स में आलरड़ी पुछे जा चुके है सबसे फ़र्स्ट कोईशन आपके सामनी है कि आपको एक बेसिस और डैमेंशन निकालने है एक सबस्पेस डवल्यू का बेसिस फाइंड आउट करने है और डैमेंशन फाइंड आउट करने है एक subspace W का जो की generate होते है इन चार वेक्टर से और जो main vector space दिया हुए वो r cube दिया हुए तो dimension of r cube तो हमें पते है कि 3 के ब्राबर होते है तो कोई भी एक ऐसा set जिसमें 3 से ज़्यादा vectors होंगे वो linearly dependent होगा तो जो W subspace generate हो रहे given vector से हम उन्हें लिखते हैं हमने लिखा 1-11842 हमने एक matrix consider किया है with row as the given vectors और हम इसे reduce करेंगे row echelon form में row echelon form में सबसे पहले क्या होता है कि हम इस element को 0 बनाते है इस element को 0 फिर इसे 0 फिर इसे 0 फिर इस second इस वले diagonal के नीचे इन दोनों को 0 बनाएंगे और फिर इसे 0 बनाएंगे तो row echelon form में क्या होता है diagonal के नीचे वले elements को 0 बनाते जाएंगे सबसे पहले operation लगा के हमने इन तिनों को 0 बना दिया फिर operation लगा के हमने इन दोनों को 0 बना दिया इस process में ये दोनों elements भी 0 बन गे और इस row को आपने minus x से s x से divide कर दिया तो आपके पास ये complete बनेगा row echelon form तो originally दिये हुए थे 4 vector row echelon form में change करते करते आपके पास बचगे सिरफ और सिरफ 2 vectors ठीक है तो जो the subspace span by the these vectors जो subspace इन 4 vector से span हो रहा है या जो इन 2 vector से span हो रहा है वो दोनों ही subspace ब्राबर होंगे तो आप एक line लिखोगे कि subspace span by the given vectors is same as the subspace span by these vectors और ये दोनों vectors क्या होंगे linearly independent होंगे तो ये जो row echelon form में आपके पास 2 vectors बनने थे 1, minus 1, 1 और 0, 2, minus 1 ये दो vectors span कर रहे हैं W को तो ये basis होगे ये क्या होगया? basis होगया W का और इसका मत्तब dimension of W किसके ब्राबर आगया? 2 के ब्राबर इस concept को करने से पहले आपको basis or dimension को concept बहुत अच्छे से आना चाहिए हम basically इसमें basis or dimension subspace का कर रहे हैं इससे पहले आपको basis or dimension vector space काना चाहिए move on करते है next question के उपर जो कि PU में पूछा जा चुक है इसने बोला कि determine basis and dimension of the space generated by 1, 2, 3, 4 4 vectors दे रहे हैं ये question already PU में 2013 में और उसके बाद भी 1, 2 time repeat हो चुक है तो main जो vector space है main vector space का dimension कितने 3 है तो कोई भी subset r cube का जिसमें 3 से ज़्यादा vectors होंगे वो क्या होगा linearly dependent होगा हमने एक matrix consider की जिसकी row given vectors होंगे ये सारी language अगर आप लिखते हो अपनी answer book में answer copy में तो आपको extra marks में लेंगे कुछ बच्चे to the point सिद्धा ही इस line से शुरू कर देते row eclone form से तो ये लिखना important होते है इससे पता चलते है examiner को कि आपको कितनी clarity है अब ये rows बना ली हमने सारी कि सारी अब इसके उपर आपने क्या क्या 1 और 4 को interchange कर लिया 1 और 4 को interchange करने के बाद हमें row eclone form में इसे 0 बनाने है इसे 0 बनाने फिर ये second non diagonal element है फिर इन दोनों को 0 बनाने और फिर इसे 0 बनाने तो इस process में क्या होगा आपके पास finally ये matrix बने तो हम एक line लिखेंगे कि 10 subspace जो span हो रहा था given vector से जो 4 given vectors थे उनसे span हो रहा था और 1 subspace इन 3 vector से span होगा ये दोनों subspace सेम होंगे 1 subspace क्या हो रहा है 1 subspace span हो रहा था given vector से और 1 subspace span हो रहा है आपके पास तीन वेक्टर से एक, दो और तीन ये दोनों ही सबस्पेस बराबर होंगे अल्सो ये जो रोव एकलोन फॉर्म की जो भी ये रोज है 1, 1, 1, 0, 1, 3 0, 0, 1 ये तीनों linearly independent है तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये basis बन गया सबस्पेस W का और dimension of W3 आ गया dimension of subspace main vector space के बराबर आ गया main vector space आपके पास r3 था, उसका dimension भी 3 था, hence dimension of W equal to dimension of r3 तो second question ये PU में पूछा जा चुक है, इस case में जो subspace था, उसका dimension 3 ही आ गया basically जितने भी vectors दिये हुए थे उन्हें रोवेकलोन फॉर्म में convert किया उसके बाद जो आपके पास बचेंगे रोज, वो basis और dimension का, basis का का काम करेगा next move on करते हम fourth question के उपर, जो कि PU में 2 जा स्तारा में पूछा जा चुक है अब इसमें आपके पास क्या दिये हुए, main जो vector space है main vector space आपके पास polynomials का vector space है polynomials, इसमें क्या होंगे polynomials होंगे w एक subspace है w एक subspace यहाँ पर हमारे पास चार polynomials दे रखे हैं, तो जो w subspace है, वो इन चार polynomials से span हो रहा है, वो बन रहा है आपको w का basis और dimension निकालने हैं तो coordinate vectors निकालनेंगे basically vectors क्या निकलेंगे आपके पास जो coefficients है, polynomials के coefficients वो vector बनेंगे जैसे 1, 2, 3 और 5, फिर 2, 3, 5, 8, फिर 3, 4, 7, 11 फिर 1, 1, 2, 3 तो यह vectors मिल गया आपके पास यहाँ से हमने एक matrix A बना ली, 4 by 4 की इसे 0 बनाने है, इसे 0 बनाने और इसे 0 बनाने है, ठीक है तो यह operations accordingly लिगा दी है आपने उसके बाद, यह minus 1 आगया और इन दोनों को 0 बना दिया इस process में यह third row और यह fourth row यह दोनों ही 0 बनगी तो इसका मतलब क्या हुआ कि यह जो दो आपके पास non-0 row आ रही है यह basis बनेंगी w का अब इसको आप polynomial form में चेंज कर दो तो यह क्या बनेगा x cube 2x square 3x plus 5 और यह क्या बनेगा minus x square minus x minus 2 यह basis बनेगा w का hence dimension of w की तना होगया 2 originally हमें 4 polynomials given थे आपने इसे coordinate vectors की form में लिखा 1, 2, 3, 5 की form में और at the end जब आपने row echelon form में change किया तो केवल 2 vectors ही मिले आपको केवल 2 vectors तो वो 2 polynomials ही span कर रहे हैं subspace को तो यही basis हो जाएगा और hence it is dimension of subspace equal to 2 एक और question है similar question है f3x का मतलब है कि 3 degree के polynomials ठीक है w उसका कोई subspace है अब यहाँ पे 4 polynomials दे दिये w generate होते हैं इन 4 polynomials है तो इनके coordinate vectors लिख लिए जो इनके coefficients हैं 1, minus 2, 4, 1 2, minus 3, 9, 1 तो यह सारे coefficients लिखके यह vectors बन जाएंगे अब क्या होगा आपके पास एक matrix A बना ली coefficients की coefficients की matrix बनाने के बाद इसके उपर row a clone form लगाई जब आपने तो यह 3 0 बन गे ठीक है उसके बाद by chance यह दोनो row completely 0 बन गी तो यह required row a clone form बन गी तो इसमें जो first row है और second row है यह आपके पास basis बनेगा w का और इसके corresponding ली जो आपके पास polynomials आएंगे x cube minus 2 x square 4 x और 1 यह basis बनेगा w का और dimension w का कितना बन जाएगा 2 next question भी बिलकुल similar है पर हम discuss करेंगे 7th question जो की matrices का question है main vector space जो दिया हुए है वो 2 x 2 matrices का vector space है ठीक है वो किसके 2 x 2 matrices का vector space है w एक subspace है जो की generate होते है 1, 2, 3, 4 matrices है तो मान लेते हैं के हम v1, v2, v3, v4 है अब इसके coordinate vectors निकालेंगे हम coordinate vectors basically क्या निकल जाएंगे इसे ही एक single row में change कर लो एक matrix एक vector 1, minus 5, minus 4, 2 1, 1, minus 1, 5 2, minus 4, minus 5, और 7 मतलब की matrix के elements को ये complete row में लिख लिया आपने तो second matrix के elements को ये complete row में लिख लिया तो ये आपके पास एक matrix ये बनी जिसके rows ये सारे आगी matrices को row की form में लिखा तो ये matrix बन गी row echelon form में convert करेंगे तो आपके पास ये दो row आएंगे बाकी दो row 0 बन गी तो which is the echelon form of a तो इसका मतलब आपके पास क्या हो गया ये दोनों elements ये basis बनेगा किसका basis बनेगा w का अब इन दोनों को matrix form में change कर दो 1, minus 5, minus 4, 2 0, 2, 1, और 1 ये basis बन गया w का और dimension of w कितना आ गया 2 originally w को generate करने वली 4 matrices थी पर उन में से 2 फालतू की matrices थी जो काम ये 4 matrices कर रहे हैं वो ही काम ये 2 matrices भी करेंगे so वीडियो में हमने डिसकस किया subspace का basis और dimension कैसे find out करने जो भी subspace दिया होगा जो भी elements दियोंगे उन्हें matrix form में लिखके row eclone form में convert करने बाद में जो बचेंगे vectors वो सारे के सारे basis होगा vectors subspace w का और जितने नंबर होंगे वो बन जाएगा dimension subspace w का वीडियो को multiple times देखिए और अपना concept strong कर लिजिए क्योंकि यहां से एक या दो question definitely पुछे जाते हैं exam में मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक पढ़ते रहें practice करते रहें पुछे पुछे उनकार